ADifferentKindofSchoolHindi Summary Honeysuckle chapter 5। इस चैप्टर में ऑथर मिस बीम के एक स्पेशल स्कूल का विजिट करती हैं और अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करती हैं। लेखक कहते हैं कि उन्होंने मिस बीम के स्कूल के बारे में बहुत कुछ सुना था, लेकिन पिछले हफ्ते तक इसे देखने का उनको मौका नहीं मिला। When I arrived, arrived, there was no one in sight but a girl of about 12. Her eyes were covered with a bandage and she was being led carefully between the flowers beds by a little boy. वो बताती हैं कि जब मैं वहाँ पहुँची तो वहाँ कोई नहीं था, लेकिन एक 12 साल की लड़की थी और उसकी आँख, आँखों पर एक आँखें उसकी पट्टी से ढकी हुई थी और एक छोटे से लड़के की हेल्प से वो फूल और बेड के बीच बहुत ही केयरफुल, केयरफुली से उसकी हेल्प से चल रही थी। वो लड़का उसकी मदद कर रहा था जो लगभग 4 साल का था। वह रुकी और ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने उससे पूछा हो कि आ, कोई आया है क्या। अब वह उसके बारे में लड़का उस लड़की को बताने लगा और फिर वो वहाँ से निकल गए। पॉइंट नंबर 3, लेखक मिस बीम के बारे में बताता है कि मैं बिल्कुल वैसी ही थी जैसी मुझे उनसे एक्सपेक्टेशन थी। मध्यम आयु वर्ग, रॉबीली काफ़ी अच्छी पर्सनैलिटी थी और उनकी समझ भी काफ़ी अच्छी थी। उनके बाल भूरे भी थे और उस उनके पास काफ़ी एक मतलब मोटा मोटा आंकड़ा था जो कि बच्चों को हर तरह की सुविधाएँ मुहैया कराता था। और लेखक ने उनसे कई सवाल भी पूछे, उनकी टीचिंग मेथड के बारे में भी पूछा। जो भी कुछ था वो काफ़ी सरल था। पॉइंट नंबर 4 में अब लेखक मिस बीम से पूछता है उनके टीचिंग मेथड के बारे में, तो वह बताती हैं कि यहाँ सिर्फ जोड़ना घटाना और मल्टीप्लाई और यही सब चीज़ें नहीं होती हैं, यहाँ और भी काफ़ी प्रैक्टिकल लेसन्स बच्चों को दिए जाते हैं। मिस बीम कहती हैं कि इस स्कूल का जो एम है वो केवल बच्चों को सिखाना ही नहीं है, बल्कि उनकी जो थॉट हैं उसको एक विचारशील बनाना है, क्रिएटिव बनाना है, जैसे दूसरों के प्रति दया दिखाना और एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न होना क्या होता है, इन सभी चीज़ों की ट्रेनिंग भी उनके इस स्कूल में दी जाती है। अब पॉइंट नंबर 6 में जो ऑथर हैं वो खिड़की पर गया जहाँ एक बड़ा गार्डन था और सबसे पीछे और एक खेल का मैदान था।
तो वहाँ वह देखता है कि बहुत सारे बच्चे हैं और उसको देखकर बड़ा अजीब सा लगता है कि ये सभी मतलब स्वस्थ क्यों नहीं हैं। कोई अंधा है तो कोई विकलांग है, इनकी प्रॉब्लम क्या है। तो ऑथर की ये सब बात सुनकर मिस बीम हंसती हैं। वो कहती हैं कि अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये जो आप बच्चे देख रहे हैं जिनकी वो लड़की जिसकी आंखों पे पट्टी बंधी है वो वास्तव में अंधी नहीं है, और वो लड़का जो बैसाखी से चल रहा है वो लंगड़ा नहीं है, और ये केवल उनका एक आज ब्लाइंड डे है। ब्लाइंड डे है तो ये सुनकर लेखक को बहुत हैरानी होती है और मिस बीम फिर से हंसने लगी। There is no misery about it, Miss Beam continue. Miss Beam कहती हैं कि यहाँ ये सभी लोग दुखी नहीं हैं और ना ही इन्हें ऐसी कोई समस्या है। बस एक्चुअली हम यहाँ इनको एक ट्रेनिंग देते हैं। ये एक अलग तरह का स्कूल है जहाँ पर हम एक विशेष दिन रखते हैं जिसमें कभी किसी को कोई एक दिन पूरा अंधा दिन होता है तो कोई बहरा दिन होता है, कोई गूंगा दिन होता है। मिस बीम कहती हैं कि ये जो आंखों पर पट्टी बंधी लड़की है ये वास्तव में अंधी नहीं है। मिस बीम कहती हैं कि नहीं, वो लड़की विकलांग नहीं है, वे सिर्फ अपनी निर्धारित भूमिकाएं निभा रहे हैं। एक्चुअली हम उन्हें सिखाते हैं कि अगर किसी को ऐसा दुर्भाग्य मिलता है तो ये कितना मुश्किल होता है, और इस खेल के द्वारा इन स्पेशल डे के थ्रू वे विकलांग व्यक्ति की देखभाल करना सीखते हैं। और हर सेमेस्टर में हर बच्चे को एक अंधा दिन, अंधा दिन और एक बहरा दिन और एक गूंगा दिन और एक घायल दिन महसूस करना होता है। यदि कोई अंधा है तो अन्य बच्चे उसकी मदद करते हैं और यदि कोई बैसाखी के साथ है तो अन्य बच्चे उसे चलने में सहायता करते हैं। लेखक मिस बीम को एक आंखों पर पट्टी बंधी लड़की के पास ले जाती हैं और लड़की से कहती हैं कि यहाँ आपसे एक जेंटलमैन आए हैं आपसे बात करने के लिए। तो वो जो लेखक है वो पट्टी वाली लड़की से पूछता है, क्या तुम इस पट्टी के अंदर से झांकती नहीं हो? तो लड़की कहती है नहीं, ये चीटिंग होगी। तो वो आगे बताना शुरू करती है कि ये बहुत ही आ, मतलब बेकार होता है, बहुत भयानक लगता है कि आ, वह अंधी है और उसे आसपास की चीज़ों से आ, कोई इंसिडेंट होने का डर लगता है। वो लेखक को साथ साथ टहलने के लिए कहती है। लेखक वही बताता है जो वह देखता है। वह लड़की से कहता है कि मिस बीम एक लंबी लड़की के साथ हैं, पट्टी वाली लड़की। उस लड़की कपड़े के आ, वह लड़की से कहता है कि मिस बीम एक लंबी लड़की के साथ हैं। तो वो जो लड़की है जिसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, जो आज अंधा होने की एक्टिंग कर रही है, वह उससे उस लड़की के कपड़े के रंग के बारे में पूछते हैं। तो वह कहती है कि ये हेड गर्ल मिल्ली होगी। वो उसके कपड़े और का अंदाज़ा लगा के उनको ये जवाब देती है। अब लेखक के, लेखक कहता है कि सामने गुलाब के पेड़ को छांटने वाला एक ओल्ड मैन है। तो लड़की जवाब देती है कि वो ज़रूर एक माली होगा। आगे वो पूछता है कि वह बताता है कि घुंघराले लाल बालों वाली एक लड़की बैसाखी के साथ हमारी ओर आ रही है। तो लड़की जवाब देती है कि वह अनीता है। तो इस तरह उन्होंने चलते चलते बात करी और लेखक अब पहले से काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव था। उसको इस अलग तरह के स्कूल की अलग ये ट्रेनिंग जो बच्चों को दी जा रही है, वह काफ़ी क्रिएटिव लगी। तो बच्चों, ये जो कहानी है, ये हमें अपंग और विकलांग लोगों से अच्छे से पेश आने की प्रेरणा देती है।